अच्छा, ये जो बाजार का रिएक्शन है ये फिर कैसे समझें कि एक चलिए अनुमान मुताबिक एक रिलीफ रैली आ रही है, पांच दिनों से आप गिर रहे थे, या फिर थोड़ा एक जो इंतजार था कि फेड क्या कहता है वो एक बार पचाने की कोशिश कर रहा है बाजार, कैसे समझें बाजार का रिएक्शन?
बाजार का रिएक्शन एकदम परफेक्ट है, बाजार परफेक्ट है।
परफेक्ट। हम्म, हाँ,
प्रॉब्लम फेड में है, अमेरिका की सरकार में है, बाजार में नहीं है।
बाजार ठीक। हाँ,
बाजार अपने हिसाब से एकदम सही कर रहा है दीप।
अच्छा,
हम्म, दोनों चीज अलग है।
हम्म,
देखिए बाजार क्यों बढ़े हैं, पॉइंट नंबर वन, आपकी मीटिंग निकल गई।
जी, हम्म,
पॉइंट नंबर टू, मीटिंग में जाने के पहले आप बहुत हल्के और ओवरसोल्ड थे।
हल्के हो गए थे, करेक्ट,
Nasdaq अपने टॉप से 30-35% नीचे है, डाउ 17-18% नीचे है, तो जाहिर सी बात है आप बहुत हल्के बाजार में जा रहे हैं।
yes sir, yes sir,
तो और तीसरी चीज है कि हमेशा इवेंट निकल जाने के बाद एक रिवर्स रिएक्शन आपको देखने को मिलता ही मिलता है, वो हुआ है।
बहुत हल्के मिलता है। हम्म
चौथी चीज ये भी है कि मीटिंग के बाद थोड़े बहुत कमोडिटीज नीचे भी आए हैं, कच्चा तेल थोड़ा नीचे भी आया, हालांकि निचले स्तर से हल्की रिकवरी दे रहे हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा नीचे भी आए, ठीक है।
हम्म
तो ये सारे कारण हैं जिससे आपको अमेरिकी बाजारों में एक उछाल दिख रहा है, रिकवरी आ रही है, वो हमारे यहाँ भी आएगी। तो एक डे टू डे जो पहले पहला जो आपका सवाल था, जो पहली जो कमेंट्री थी जो डराने वाली, वो लॉन्गर टर्म वाली है, वो आज की नहीं है।
जी, हम्म
आज की जहां तक बात है, आज की बात में सिंपल सी चीज दीप है कि इस इवेंट के बाद बाजार को ऊपर आना ही आना था, क्योंकि आप बहुत लाइट होकर गए हैं पोजीशन पे, और जब लाइट है तो नेचुरली एक शॉर्ट कवरिंग रैली समझ लें या एक ओवरसोल्ड मार्केट से डेड कैट बाउंस समझ लें, आपको जो शब्द अच्छा लगता हो वो इस्तेमाल करो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ऊपर आना है।
हम्म हम्म
तो जो रिएक्शन अमेरिका के बाजारों का है वो एकदम जायज है। अब सवाल ये कि ये टिकाऊ है या नहीं, करेक्ट। अब इसका जवाब ये है दीप कि Nasdaq तो बेयर मार्केट में, डाउ लगभग बेयर मार्केट के नजदीक है।
जी, हम्म
आमतौर पर एक तरफा बिकवाली होने के बाद जो पहला बाउंस आता है उसे तो बेचा ही जाता है, करेक्ट।
बेचा ही जाता है, बिल्कुल,
हो सकता है दूसरा भी बिके। तो इस बाउंस में अमेरिका बिकेगा तो है ही वापस। अब आप डाउ मेरे ख्याल से तीस हजार पांच सौ छह सौ सत्तर के आसपास, कल का हाई इकतीस हजार दो सौ के आसपास का है।
जी,
सो आई थिंक इस बाउंस में आप इकतीस हजार इकतीस हजार दो सौ तक एक बार जाएंगे, वहां टिक कर बंद हो गए तो आपके लिए थोड़ी और तेजी बनेगी।
जाएंगे,
अदरवाइज वहां जाकर आपको अमेरिकी बाजार में प्रॉफिट बुकिंग आएगी, जहां से आपने ब्रेकडाउन दिया।
अच्छा,
पहले इकतीस हजार इकतीस हजार दो सौ की रेंज को आपने कम से कम तीन या चार बार टेस्ट किया, वहां से तैंतीस पांच सौ तक भी पहुंचे दीप, वहां से जब नीचे आए तो हम हमने वो लेवल इकतीस हजार का तोड़ा।
बिल्कुल, बिल्कुल, ऑलमोस्ट तीस हजार तक आए थे।
हाँ, सो मेरा ये समझना है कहीं कहीं अट्ठाईस हजार पांच सौ उनतीस हजार पांच सौ के आसपास जाकर फिर डाउ एकदम मजबूत सपोर्ट ले ले, अट्ठाईस पांच सौ से उनतीस हजार तीस हजार, ये ये पंद्रह सौ पॉइंट की रेंज फाइनली बड़ा टारगेट बनाएगी।
हम्म तीस हजार,
तो वहां पर आपका लगभग बीस परसेंट का करेक्शन भी हो जाता है, वहां पर डाउ रुकना चाहिए।
जी,
सो उससे पहले पहला बाउंस जो आएगा जिसमें इकतीस हजार इकतीस हजार दो सौ तक अमेरिका अगर आज रात को पहुंच जाए, कल तक पहुंच जाए, वहां पर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग बिकवाली आएगी। ठीक वैसे ही होगा जैसा हमारा सोलह हजार सोलह हजार दो सौ का होगा। मैं आपको अपने लेवल से आगे बता दूंगा, बट मेरे ख्याल से जो बाउंस आएंगे शुरुआती पहले दूसरे बाउंस पे बिकवाली होगी और उसके बाद देखेंगे कि वाकई में इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ रहा है। अच्छा, दूसरी प्रॉब्लम ये कि अमेरिका के जो आंकड़े आए हैं वो नेगेटिव आए हैं, ग्रोथ के जीडीपी के आंकड़े।
हम्म नेगेटिव है, बिल्कुल।
अब पुराने वाले में एडजस्टमेंट मान लो और अपने मन को तसल्ली देना चाहे तो हम कह सकते हैं कि दो क्वार्टर लगातार आपकी नेगेटिव ग्रोथ नहीं आई, लेकिन क्या अगले क्वार्टर नहीं आएगी,
पता नहीं, हो सकता है।
मानकर चली रहे। सो अब आप ये, ये वैसे ही वाला मामला है कि अगर आप क्रिकेट खेल रहे हैं और 99 पर आउट हो गए तो सेंचुरी नहीं है, लेकिन ये क्रिकेट तो है नहीं।
जी।
अब कल जैसे निफ्टी आपका बंद हुआ है पंद्रह हजार पाँच छह सौ तिरानवे पे, अब आप उसको 700 मानते हैं या नहीं मानते हैं? अगर क्रिकेट है तो 700 नहीं है, लेकिन मार्केट है तो 700 ही है, पंद्रह सात सौ ही क्लोज है, बराबर ना।
करेक्ट,
तो इस हिसाब से अगर आप देखें तो अमेरिका की इकोनॉमी दो क्वार्टर से एक तरह से नेगेटिव हो ही गई है, रेसेशन शुरू हो ही चुका है अमेरिका में।
हो ही गई
तो मेरा ये समझना है कि बाउंस बैक जो आएंगे उसमें अमेरिकी बाजारों में भी शुरुआती एक दो बाउंस बैक में तो पक्की बिकवाली आएगी। उसके बाद अगर फैक्टर्स पॉजिटिव हुए, फैक्टर्स पॉजिटिव क्या हो सकते हैं, क्रूड आपका एक सौ दस, एक सौ पाँच आ जाए, एक सौ सौ पे आ जाए। फैक्टर्स पॉजिटिव क्या हो सकता है, रशिया यूक्रेन में कुछ शांति हो जाए।
जी,
फैक्टर्स पॉजिटिव क्या हो सकता है कि इन्फ्लेशन का आंकड़ा साढ़े आठ परसेंट से अचानक से अगली बार वाला जो आठ के नीचे आ जाए, सात सवा सात सवा सात आ जाए, करेक्ट, क्योंकि इस बार वो कंज्यूमर स्पेंडिंग के आंकड़े भी नेगेटिव साइड पर आए लंबे समय बाद।
हो सकता है। नेगेटिव आ रहा है, बिल्कुल।
तो ये ये सारी चीजें जो है ना, अगर ये हो जाए तो आप ये कह सकते हैं कि हाँ थोड़ी राहत वाली चीज है, उसके बाद फेड को आधा परसेंट ही बढ़ाने से काम चल जाएगा, फिर से पौन परसेंट नहीं बढ़ाना पड़ सकता, नहीं तो 28 साल में पहली बार पौन परसेंट बढ़ाई है, कौन जाने इस बार फेड फिर से रिकॉर्ड बनाए कि लगातार दो बार पौन परसेंट बढ़ाने का, अभी तक का तो रिकॉर्ड है नहीं कभी।
हो सकता है। हम्म
सो आई थिंक बहुत सारी अनिश्चितताओं में है हम, सो वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन सबसे बेस्ट है।
वेट एंड वॉच कर।